Hello my dear friends, welcome to class eleven geography. हम पढ़ रहे हैं Class_11 की Geography में India Physical Environment और चैप्टर नंबर थ्री चल रहा है हमारा Drainage System. और आज हम डिस्कस करेंगे Brahmaputra_River_System के बारे में। ये हमारा आठवां लेक्चर है। इससे पहले सात लेक्चर हम ला चुके हैं, जिसमें हमने इंडस रिवर सिस्टम के बारे में पढ़ा, फिर गंगा रिवर सिस्टम के बारे में पढ़ा और अब हम पढ़ेंगे Brahmaputra_River_System के बारे में। और इस प्रकार हमारी जो हिमालयन रिवर्स हैं, कौन सी रिवर्स? हिमालयन रिवर्स, उनके तीनों के तीनों सिस्टम आज हम कवर हो जाएंगे। और ये दोनों जो ईस्ट फ्लोइंग और वेस्ट फ्लोइंग जो रिवर्स हैं, ये आते हैं पेनिनसुलर रिवर्स में, ठीक है। तो इंडिया में दो प्रकार की रिवर्स हैं, एक तो हिमालयन रिवर्स हैं जिनको नॉर्दर्न रिवर्स भी बोलते हैं, और दूसरी सदर्न रिवर्स हैं या इनको हम पेनिनसुलर रिवर्स भी बोलते हैं। हिमालयन रिवर्स को हम पेरेनियल भी बोलते हैं, जबकि ये, आ, पेनिनसुलर रिवर्स हैं इनको हम सीजनल रिवर्स भी बोलते हैं। तो Brahmaputra_River_System के बारे में जानेंगे और हमारा हिमालयन रिवर सिस्टम आज पूरी तरह से कंप्लीट हो जाएगा। आपको पता है यहाँ कहीं से आपकी ये रिवर ओरिजिनेट होती है, Brahmaputra_River तिब्बत के आसपास, और तिब्बत में इसको जाना जाता है यारलुंग के नाम से जाना जाता है, यारलुंग सांगपो के नाम से जाना जाता है, और सांगपो का मतलब होता है प्योरीफायर। फिर ये ऐसे ट्रेवल करती है और फिर अरुणाचल प्रदेश के पास यहाँ पे एक माउंटेन पीक है जिसका नाम है नामचा बारवा। तो नामचा बारवा से ये यू टर्न लेती है और फिर ऐसे करके घूमते घूमते ये फिर पद्मा रिवर से मिल जाती है और फाइनली फिर ये नीचे, आ, बे ऑफ बंगाल में जाके गिर जाती है, ठीक है ना। तो ये इसका रूट है, ये रूट आपको याद रखना है। यारलुंग सांगपो ब्रह्मपुत्र में बोलते हैं और इसकी ट्रिब्यूटरीज हैं लोहित, दिबांग, ये कई सारी ट्रिब्यूटरीज हैं। इसके लिए मैं एक मैप अभी आपको बताऊंगा कौन कौन सी ट्रिब्यूटरीज हैं, फिलहाल तो आप बस इसका ध्यान रखना। ये वाला मैप आप अपनी कॉपी में बना लीजिएगा, ठीक है, कि यहाँ से ये रिवर ओरिजिनेट हो रही है, यारलुंग सांगपो इसका तिब्बत में नाम है या चाइना में, आपको पता है तिब्बत भी चाइना का ही पार्ट है। कहाँ से ओरिजिनेट होती है? चेमा युंगडुंग ग्लेशियर तिब्बत, मानसरोवर, अ, लेक के पास और, अ, कैलाश माउंटेन रेंज, वहाँ पर एक ग्लेशियर है, चेमा युंगडुंग ग्लेशियर है, वहाँ से ओरिजिनेट होती है। फिर ये चलती जाती है, चाइना में होते हुए फ्लो करती है। और फिर ये यहाँ पर अरुणाचल प्रदेश में एक, अ, माउंटेन पीक है जिसका नाम है नामचा बारवा, वहाँ से ये यू टर्न लेती है और यू टर्न लेके फिर ऐसे आती है। अच्छा, जैसे ही ये अरुणाचल प्रदेश में एंटर करती है तो इसका नाम बदल जाता है, ध्यान रखना चाइना में इसका नाम है सांगपो और इंडिया में आती है इसका नाम हो जाता है दिहांग या सियांग। किस नाम से एंटर करती है? दिहांग या सियांग के नाम से एंटर करती है। फिर एक जगह साडिया, साडिया में यहाँ पे इसमें दो रिवर मिलती हैं, ये दो रिवर मिल गई इसमें, एक है दिबांग या इसको सिकांग बोलते हैं और दूसरी है लोहित। दिबांग और लोहित जैसे ही इससे साडिया में मिलती हैं, इसके बाद इसका नाम हो जाता है ब्रह्मपुत्र। ध्यान रखना, जैसे इंडिया में एंटर करती है तो तब इसका नाम है दिहांग या सियांग, और जब इसमें दो रिवर मिल जाती हैं, कौन कौन सी रिवर मिल जाती हैं? दिबांग और सिकांग या दिबांग या सिकांग या लोहित, दो, एक तो लोहित रिवर अलग है और दिबांग रिवर अलग है। जैसे ही ये साड़िया में इसके पास मिल जाती हैं तो रिवर का नाम हो जाता है ब्रह्मपुत्र, ठीक है। अब देखो इधर की साइड में राइट बैंक ट्रिब्यूटरी, इधर की साइड में लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी, ये चीज़ आप ध्यान रखना क्योंकि रिवर इधर फ्लो कर रही है। अब आप यहाँ खड़े हो जाओ और यहाँ पे सामने की तरफ देखो तो इधर की साइड में राइट और इधर की साइड में लेफ्ट। तो लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरीज की बात करें तो दिबांग, लोहित, धनसिरी, कपिली, ये ट्रिब्यूटरीज हैं, ठीक है। अच्छा, यहाँ पर एक पॉइंट है, यहाँ पर दो रिवर मिलती हैं, इधर से आती है साउथ की तरफ से धनसिरी और नॉर्थ की तरफ से आती है सुबनसिरी। फिर यहाँ पर एक आइलैंड बनता है, वर्ल्ड का लार्जेस्ट रिवराइन आइलैंड, मतलब रिवर पर सबसे बड़ा आइलैंड जो है माजुली आइलैंड, वो यहाँ पर बनता है। इसके बाद फिर ऊपर से आती है कामेंग रिवर, फिर इधर से कपली, फिर ऊपर से मानस रिवर आती है। मानस रिवर ध्यान रखना भूटान की सबसे बड़ी रिवर है, ध्यान रखना कौन सी, मानस रिवर। फिर ऊपर से संकोश रिवर आती है और फिर ये यहाँ से, यहाँ पे एक जगह है डुबरी, कौन सी जगह है लिखना मैं भूल गया, लिख लेना आप, डुबरी जगह है। और यहाँ से फिर ये यू टर्न लेती है। अच्छा, एक चीज़ और ध्यान रखना, साड़िया से डुबरी, यहाँ पे साड़िया और यहाँ से डुबरी, इसके बीच में एक नेशनल वाटरवे है N W two, N W two national waterway है। और यहाँ पर आप लिख लेना डुबरी। डुबरी से बिल्कुल 90 डिग्री पर ये टर्न लेती है, मतलब सीधा 90 डिग्री पर मुड़ जाती है साउथ की तरफ। कहाँ की तरफ मुड़ती है, साउथ की तरफ। फिर यहाँ पे एक रिवर इसमें मिलती है जिसका नाम है तीस्ता, और यहाँ बांग्लादेश है, क्या है, बांग्लादेश। तो तीस्ता रिवर मिलती है। तीस्ता रिवर मिलने के बाद इसका नाम जमुना पड़ जाता है। तो बांग्लादेश में इस रिवर को किस नाम से जानते हैं, जमुना के नाम से जानते हैं। फिर एक गंगा की ट्रिब्यूटरी आती है पद्मा, ध्यान रखना गंगा आपको पता है राजमहल हिल्स के बाद दो भागों में डिवाइड हो जाती है, पद्मा और दूसरी थी आपकी हुगली या जिसको हम भागीरथी बोल रहे थे। तो पद्मा इसमें मिल जाती है जमुना, आपकी जमुना में, जमुना नॉट यमुना, ठीक है। और ये जमुना क्या है, Brahmaputra_River ही समझो फिलहाल इसको। तो इसमें पद्मा मिल जाती है और पद्मा मिलने के बाद इसका नाम फिर चेंज हो जाता है मेघना, क्या हो जाता है, मेघना। और फाइनली ये बे ऑफ बंगाल में जाके वर्ल्ड का लार्जेस्ट डेल्टा बनाती है जिसका नाम है सुंदरबन डेल्टा। तो मैं दोबारा फिर बता रहा हूँ आपको कि ये जो Brahmaputra_River है तीन देशों में फ्लो कर, फ्लो करती है, चाइना, इंडिया और फिर बांग्लादेश, तीन देशों में होके फ्लो करती है, ठीक है। चाइना में इसका या फिर तिब्बत में इसका नाम है सांगपो, जिसका मतलब प्योरीफायर होता है। कहाँ से ओरिजिनेट होती है, चेमा युंगडुंग ग्लेशियर, तिब्बत, मानसरोवर लेक और कैलाश माउंटेन रेंज से ओरिजिनेट होती है। इधर से ही ध्यान रखना, यहीं से ही कौन सी रिवर, इंडस रिवर ओरिजिनेट होती है। ये इधर की तरफ चली जाती है वेस्ट की तरफ और ये ईस्ट की तरफ चली जाती है, मतलब बीच में यहाँ पर एक वाटर डिवाइड है, ठीक है। और फिर ये रिवर आती है और अरुणाचल प्रदेश में एक माउंटेन पीक है नामचा बारवा, वहाँ से ये टर्न लेती है। स्टार्टिंग में इसका नाम दिहांग या सियांग होता है। फिर इसमें दो रिवर मिल जाती हैं, एक लोहित और दूसरी है दिबांग, ये दोनों मिल जाती हैं, तब इसका नाम साड़िया के बाद हो जाता है ब्रह्मपुत्र। फिर इसमें साउथ से धनसिरी और नॉर्थ से सुबनसिरी रिवर मिलती है। फिर इसमें एक इसी रिवर पर एक आइलैंड है रिवराइन आइलैंड, वर्ल्ड का लार्जेस्ट रिवराइन आइलैंड है जिसका नाम है माजुली आइलैंड। फिर यहाँ से कपली रिवर, ऊपर से कामेंग, यहाँ से मानस, यहाँ से संकोशी रिवर, और फिर ये यहाँ से डुबरी के पास से और साउथ की तरफ 90 डिग्री पर एक टर्न लेती है। यहाँ पर एक रिवर मिलती है तीस्ता, जो सिक्किम से ओरिजिनेट होती है। फिर इसका बाद बांग्लादेश में नाम जमुना हो जाता है। और फिर आगे चलती है, आगे जाके इसमें पद्मा रिवर मिल जाती है जो कि गंगा की डिस्ट्रीब्यूटरी है, और फिर इसका नाम मेघना हो जाता है। और फाइनली ये बे ऑफ बंगाल में जाकर ड्रेन हो जाती है और बे ऑफ बंगाल में गिरने से पहले वर्ल्ड का लार्जेस्ट डेल्टा बनाती है जिसका नाम है सुंदरबन डेल्टा। इसी रिवर पर नेशनल वाटरवे नंबर टू है जो साड़िया से डुबरी तक है, ठीक है, ये भी आप ध्यान रखना। नेशनल वाटरवे टू स्टार्ट होता है साड़िया पर और एंड कहाँ पर होता है, डुबरी पर। अच्छा, ये मैप आप बना लेना, फिर ये नाम आएंगे, आप इनको देखते चलना, ठीक है। तो the Brahmaputra one of the world largest river, sorry the Brahmaputra one of the largest river of the world. एक तो एक ध्यान रखना, एक वर्ल्ड की जो बड़ी बड़ी रिवर्स हैं उनमें से इसका नाम आता है। इसकी टोटल लेंथ 2900 किलोमीटर है, इतना याद रखना। तो वर्ल्ड की जो बड़ी बड़ी नदियां हैं उनमें मतलब ब्रह्मपुत्र का नाम आता है। ब्रह्मपुत्र जो ओरिजिनेट होती है वो कहाँ से होती है, चेमा युंगडुंग ग्लेशियर जो कि कैलाश माउंटेन रेंज मानसरोवर लेक के पास है, वहाँ से ये रिवर ओरिजिनेट होती है। तो रिवर ओरिजिनेट कहाँ से हो रही है वो चीज़ बहुत ज़रूरी है। तो ये एक ग्लेशियर है तिब्बत में जिसका नाम है चेमा युंगडुंग ग्लेशियर, जो कि कैलाश माउंटेन रेंज में मानसरोवर, मानसरोवर लेक के पास है, ठीक है। तो ये कैलाश माउंटेन रेंज है। यहाँ से रिवर ईस्ट की तरफ, ध्यान रखना, यहाँ से रिवर जो है ईस्ट की तरफ चलेगी। तो ईस्ट किधर है, यहाँ से आप देखोगे ये ओरिजिनेट होगी तो इधर की तरफ ईस्ट की तरफ लॉन्गिट्यूडनली मूव करती है और लगभग 1200 किलोमीटर की डिस्टेंस में ये ड्राई होती है, मतलब तो एक मतलब ड्राई रीजन में होके ड्राई और फ्लैट रीजन में साउथ सदर्न तिब्बत तक मतलब ये जाती है। यहाँ से ओरिजिनेट हुई चेमा युंगलुंग ग्लेशियर से और ऐसे मतलब तिब्बत में मूव करती है ड्राई और फ्लैट रीजन से। और तिब्बत में इसको जाना जाता है सांगपो के नाम से। किसके नाम से जाना जाता है? सांगपो। और सांग, सांगपो का मतलब होता है द प्योरीफायर, ठीक है। इसकी एक राइट बैंक ट्रिब्यूटरी है, ध्यान देना, तिब्बत में इसकी एक राइट बैंक ट्रिब्यूटरी है जिसका नाम है रांगपो सांगपो, रांगपो सांगपो। तो सांगपो तो है ही, इसमें एक रिवर और मिल जाती है सांगपो, रांगपो सांगपो, ठीक है। It emerges as turbulent and dynamic river after carving out a deep gorge in the central Himalayas near Namcha Barwa. Namcha Barwa मैंने बताया था, नामचा बारवा से जब ये नीचे, नीचे की तरफ बहुत तेज़ गति से आती है और एक कर्व लेती है, क्या लेती है, यू, यू टर्न लेती है और नामचा बारवा से इंडिया में इमर्ज होती है। और नामचा बारवा की हाइट है, ध्यान रखना, माउंटेन पीक है seven seven five five metre. The river emerges from foothills and under the name of Siang और दिहांग। मैंने बताया था ये जैसे ही इंडिया में एंटर करती है तो इसका नाम क्या होता है, सियांग या दिहांग इसका नाम होता है, ठीक है। तो ये जैसे यहाँ से आएगी तो यहाँ पर इसका नाम क्या पड़ जाएगा, सियांग या दिहांग नाम पड़ जाता है। और यहाँ पर कहीं पर मतलब माउंटेन, जो माउंटेन पीक है नामचा बारवा है। फिर इसमें दो रिवर मिल जाती हैं, एक तो दिबांग जिसको सिकांग के नाम से भी जाना जाता है और दूसरी है लोहित। कहाँ पर मिलती हैं, साड़िया की जगह पर मिल जाती हैं और फिर इसका नाम पड़ जाता है ब्रह्मपुत्र रिवर। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है।
ये नामचा बारवा से ऐसे यू करके यू टर्न लेती है, तो बहुत ही ज़्यादा डायनेमिक और टर्बुलेंट है, बहुत तेज़ गति से आती है और तेज़ गति से यहाँ पे यू टर्न लेती है और गॉर्ज का निर्माण करती है यहाँ पर। ये चीज़ आप ध्यान रखना। It enters India west of the Sadiya, मैंने बताया था साडिया के वेस्ट में मतलब एंटर करती है अरुणाचल प्रदेश में। साडिया एक टाउन है जो कहाँ पर है, अरुणाचल प्रदेश में, और यहीं से नेशनल वाटरवे नंबर टू स्टार्ट होता है। फ्लोइंग साउथवर्ड, अब ये south sorry flowing south west, south west मतलब ये साउथ हो गया, ये वेस्ट हो गया। अब ये किधर की डायरेक्शन में आ रही है, यूँ आ रही है, तो ये साउथ वेस्ट डायरेक्शन में फ्लो करती है। इसकी लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरीज कौन कौन सी हैं, एक है दिबांग जिसको सिकांग नाम से भी जाना जाता है, और दूसरा है लोहित है। जैसे ही इसमें दिबांग और लोहित मिलती हैं तो इस रिवर का नाम क्या हो जाता है, ब्रह्मपुत्र। कहाँ पर मिलती हैं ये, साडिया नाम की जगह पर मिलती हैं। The Brahmaputra receive numerous tributaries in 750 kilometre long journey through Assam valley. ध्यान रखना इसमें कई सारी ट्रिब्यूटरीज मिल जाती हैं इंडिया में, इसमें बहुत सारी ट्रिब्यूटरीज मिल जाती हैं, कुछ लेफ्ट में कुछ राइट में, ठीक है। जब ये अपनी जर्नी फ्लो मतलब कंप्लीट करती है कहाँ से, आसाम वैली से। तो ये वही मैप है। अब आप तो अपना जो मैंने बनवाया था वो वाला मैप आप लिख लेना, वही बना लेना, वो सबसे बेस्ट है, ठीक है। Its major left bank tributary, left bank tributaries की बात करें, एक तो बुरही, दूसरी दिहिंग, धानसरी, बुरही, दिहिंग और धानसरी, ये कौन सी हैं लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरीज हैं जो लेफ्ट साइड से ज्वाइन कर रही हैं। राइट बैंक ट्रिब्यूटरीज की बात करें तो एक सुबानसरी, कामेंग, मानस और संकोश, कौन कौन सी हैं? जैसे ये रिवर आ रही है तो सुबानसरी, फिर उसके बाद मानस, संकोश और एक है कामेंग, कामेंग और है, ये सारी की सारी रिवर कौन सी हैं, राइट बैंक ट्रिब्यूटरीज हैं। सुबानसरी इसकी बहुत बड़ी ट्रिब्यूटरी है, ध्यान रखना। सुबारी, सुबानसरी जो रिवर है उसकी मेजर राइट बैंक ट्रिब्यूटरीज है, जिसका सुबानसरी का ओरिजिन भी कहाँ से होता है, तिब्बत से होता है। और ये एक एंटीसीडेंट रिवर है। एंटीसीडेंट मतलब जो हिमालय के बनने से पहले रिवर बनी है उसको हम एंटीसीडेंट रिवर बोलते हैं, कई बार मैं बता भी चुका हूँ। फिर ब्रह्मपुत्र बांग्लादेश में एंटर करती है कहाँ पर, डुबरी नाम की जगह पर। डुबरी नाम की जगह पर फिर ये 90 डिग्री साउथ की तरफ मुड़ जाती है, ध्यान रखना, यहाँ पर टर्न लेती है डुबरी पर, और डुबरी पर ही नेशनल वाटरवे नंबर टू खत्म हो जाता है। बांग्लादेश में इसको एक रिवर तीस्ता ज्वाइन कर लेती है जो सिक्किम से ओरिजिनेट होती है। कहाँ से होती है? सिक्किम से ओरिजिनेट होती है तीस्ता रिवर। बांग्लादेश में ब्रह्मपुत्र रिवर को ज्वाइन कर लेती है राइट बैंक की ट्रिब्यूटरी के रूप में, ठीक है। और फिर इसका नाम पड़ जाता है जमुना। बांग्लादेश में ब्रह्मपुत्र रिवर को किस नाम से जाना जाता है? जमुना के नाम से जाना जाता है। फिर यहाँ पर बांग्लादेश में इसको पद्मा रिवर ज्वाइन कर लेती है, और पद्मा रिवर जब ज्वाइन कर लेती है तो इसका नाम मेघना पड़ जाता है। और फिर फाइनली ये बे ऑफ बंगाल में जाकर ड्रेन हो जाती है, गिर जाती है। और गिरने से पहले वर्ल्ड का एक लार्जेस्ट डेल्टा बनाती है जिसका नाम है सुंदरबन डेल्टा। ब्रह्मपुत्र रिवर जो है फ्लड्स के लिए बहुत ज़्यादा जानी जाती है, क्योंकि ब्रह्मपुत्र रिवर में कई सारी रिवर्स मिली हुई हैं। एक तो बरसात भी बहुत होती है, आपको पता है नॉर्थ ईस्ट वाले रीजन में, मेघालय में जो चेरापूंजी, मसीराम जो जगह है वहाँ पे बहुत ही ज़्यादा बरसात होती है। एक तो इसमें बरसात का पानी आता है, साथ ही साथ में ये पेरिनियल रिवर्स हैं, तो और बहुत सारी इसकी पेरिनियल रिवर्स इसकी ट्रिब्यूटरीज हैं, तो वो हिमालय से पानी लेकर आती हैं, तो पानी बहुत ज़्यादा होता है। इसी वजह से इस वाले रीजन में, आसाम वाले रीजन में आप सुनते होंगे हर साल मतलब ये न्यूज़ में रहती है ब्रह्मपुत्र रिवर।
तो फ्लड के लिए बहुत ज़्यादा जानी जाती है। चैनल शिफ्टिंग, चैनल भी अपना शिफ्ट करती रहती है कोर्स, जिसकी वजह से फ्लडिंग होती है। और बैंक इरोजन, और इसके किनारा है उसका क्या करती रहती है, इरोजन करती रहती है। तो इन चीज़ों के लिए ब्रह्मपुत्र रिवर को जाना जाता है, फ्लड्स के लिए जाना जाता है, ठीक है। ये चीज़ भी आप ध्यान रखना। This is due to the fact that most of the its tributaries are large. पहली बात उसकी जो ट्रिब्यूटरीज हैं बहुत ज़्यादा बड़ी हैं, and bring large quantity of sediments owing to heavy rainfall and its catchment area. और इसकी जो रिवर्स हैं, इसकी जो ट्रिब्यूटरीज हैं, बहुत ही ज़्यादा मात्रा में सेडिमेंट्स लेके आती हैं, क्योंकि हिमालय से आ रही हैं तो अपने साथ सेडिमेंट्स लेके आती हैं। बहुत ही ज़्यादा रेनफॉल भी होती है यहाँ पर, और इनका कैचमेंट एरिया भी बहुत बड़ा है, जिसकी वजह से यहाँ पे फ्लडिंग होती है। एक चीज़ एक्स्ट्रा यहाँ पे ध्यान रखना, खैर मैंने बता दिए, माजुली आइलैंड ब्रह्मपुत्र रिवर पर वर्ल्ड का लार्जेस्ट रिवर आइलैंड है, ये चीज़ आप ध्यान रखना। कौन सा? माजुली आइलैंड। तो रिवर पर भी आइलैंड पाए जाते हैं, तो यहाँ पर आ, कौन सा आइलैंड बना हुआ है? माजुली आइलैंड ब्रह्मपुत्र रिवर पर, ठीक है। तो यहाँ पर हमारी ब्रह्मपुत्र रिवर भी फिनिश हुई, और अब हम स्टार्ट करेंगे पेनिनसुलर रिवर्स को। तो बस ब्रह्मपुत्र रिवर को यहीं विराम देते हैं। हमारी एप्लीकेशन Lucky Education आ चुकी है, आप प्ले स्टोर से इसको डाउनलोड कर सकते हो, जहाँ पर आपको नोट्स, वीडियो सारी चीज़ें मिलती रहेंगी और बहुत सारे कोर्सेस अवेलेबल हैं। साथ ही साथ में हमारा टेलीग्राम चैनल Lucky Education आप ज्वाइन करें, ताकि आपको आने वाले वीडियोज़ की नोटिफिकेशंस मिलती रहे। तब तक के लिए thank you, thank you so much. मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।